पूर्ण गुट मॉर्निंग वेलकम बैक टू दी चैनल और फिर स्वागत है आपका एक नया व्लॉग में आज है मंडे मंडे वली पूजा हो चुकी है और बचे मंदिर गाये थे मैंने घर में पूजा की और बचे न अभी स्कूल चले गये हैं और यह भी अभी आपिस के लि यह अधी जारही हो तुन के तैके काम ने शुमाने क्शाने क्योंकि ना ही काम सर अरा मेरा प्रेंडिंग क्ली गंद्ट长 बची खांगर में वो cheap क्ली उत्येमिंस मैं जैसे की तइससे कुम हूआ काकु चे परणाय बचाम हूए मिसरा क्लीं प्रूनीग करूंगी तो चलिए फिर में क्लीन करती हूं और फ्रेंड्स अगर आपको लो वीडियो ज़रा से भी यूश्फूल लगती है तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करके वेल आगन प्रेस कीजिएगा वीडियो देखते रहने के लिए तो चलिए फिर मैं आगे मिलती हूं आपसे तो यहां पे मैं कपड़े सुखा रही थी कल के कुछ कपड़े थे और आज के हैं और यहां पर धूप तो नहीं है बट गर्माहट है इसलिए मैं पलट-पलट कर कपड़े सुखा रही थी जो सूख गिया है उसको में अंदर ले जा रही थी क्योंकि बरसात का मौसम है फिर करकर फिर इसे अपने जगह पे लगा दूँगी और फिर मैं आगे के काम निप्टाओंगे अब भीरा में आप से डारेक्ट मिल रही हूँ इवनिंग के टाइम पे और टाइम देखिए यहां पे उरा ना पांच बस के 30 मिनट और चाय मैंने पी ली है और मैं जा रही हूं क पीजन में यूद करने हैं के यकान आफ़ डेन कि तैयारी है तो यहांगे आघर कि से पहले तैयारी कर ले रहा हूं और अज हरा मैं बना रही हूं आलू और सोयाबीन की सबजी पेष्ट कुकर में बनाऊंगी बहुत ही जल्दी वन कर तयार हो जाएगा और या आपको अल सब्सक्राइब कर दिया है तो चली वीडियो में बने रहेगा और कन्तिनीव कीजिएगा वीडियो तो यहां पर मैं फट्टाफट से आ गई थी किचन में बनाना था डिनर मैं डिरेक्ली आपको स्वाम के टाइम में मिल रही हूं तो सारी चीजें मैं यहां पर तयारिया कर ल बहुत ज्यादा नहीं निचोड़ना है बस जितने हाथ से अच्छे से निचोड़ा जाए बस उतना ही निचोड़ना है तो लीजे मैंने से दूसरे बावल में ट्रांसपर कर लिया अब डालना है दो चम्मज के करीब दही तुम्हें यहां पे बिल्कुल गाड़ा दही का इस करेंगे इसमें यह मेरीनेशन हमारा तयार हो गया है और इसे 15-20 मिनट के लिए रख देना है तो यह हमारा तो यह अच्छे से मेरीनेट हो जाएगा और इस तरीके से आप एक बार सोया भी नहीं बनाए हो तो जरूर बना कर देखेगा आपको बहुत ही पसंद आएगा तो कारेंगे तो फर चाहु रहाँ है अच्छे से गर्म हो जाने देंगे उसके बाद मैं यहां पर डाल रही हो जीरा और यह सब झीड़ा अलग से से इसमें हमें किसी भी तरह का मुत्तर मसाला पहले से रेडी करके रखने की यह ज़ुरत नहीं है तो मैंने डाला जीरा में कट किया हुआ मेडियम थिकनेस का क्योंकि फिर इसे हमें तो गलाना है इसलिए तो चलिए प्याज को हमें सुना रहा होने तक भून लेना और यह देखिए सुना भी हो गया है तो अब इसमाइड करना है थोड़े से मसाले तुम यहां पे डाल रहे हो हल्दी पाउडर धन गुछ सब्सक्रादेर को फेसे नहीं ड़ाला है क्योंकि हमने ना मेरी नेशन लासे उसमें हमने डाला था इसलिए यह यहां पर डालें शाइज में पैस्ती श्षान पानी डालेंगे चलिए फैसे मिक्स कर देते हैं और अभ यहां पर तीन से इस तरीके से यह हमारा मसाला पेश्ट भी रेडी हो जागा अगर लाइट का टेंसन है तो फिर आप इस तरीके से इस रेसेपी को जरू ट्राइ कीजिएगा तो देखें दो सिटी लगाने के बाद यह अच्छे से सौप्ट हो गया है सारी चीजों को कल्छी की हल्प से हम मैं म किया है और यह मसाला हमारा अच्छे से पेश्ट के रूप में कनवर्ट हो गया है तो अब यहां पर डाल देना है अलू मैंने पर कच्छा अलू का ही स्तमाल किया है क्योंकि हम सबजी कुकर में बना रहे ना इसलिए तो चलिए अलू को भी मसालों के साथ 2-3 मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है तो लीजे अलू भी हमारा भून गिया है अच्छे सही अब यहां पर क्या करना है जो हमने मेरिनेट करके रखा है ना सोया बिन वह यहां पर डाल देना है और इसे डालने के बाद भी हमें इसे 1-2 मिनट भून लेना है क्योंकि हमने इसमें दही क पाणी डाले और अगर आप रोटी के साथ खाना चाहते हैं तो थोड़ा कम मात्रा में पाणी डालिएगा चलिए मिक्स कर देते हैं और अब कुकर का धकन बंद करेंगे और इसे हमें सीर्फ और सिर्फ एक सीटी ही लगाना है तो लीजे एक सीटी लग जाने के बाद यहां प पर टेस्टी सोयाबीन दही की सब जीवन कर तयार हो गई है और यह बहुत ही टेस्टी लगती है तो रेसिपी आप एक बार जरू ट्राइगा और हाँ वीडियो पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक और साथ में चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लिजेगा तो चलिए फटफट से मैं इसे भी चौक दे रही हूं और यहां पर फिर मैं आटा लगाऊंगी रोटी बनाऊंगी क्योंकि डिनर का टाइम हो ही रहा है और मैंने इनको फोन किया तो यह बोले मैं 8 वजे तक आ जाओंगा बड़ देखिया कब तक आते हैं बच्चे भी साइबु ड Delいう कें लेपारी हैं यहां पर सब्ची भी बन रहा हुं अखी हुआ है मेरे डिनर बन कर एडि हो गया है और मच्चे भी पढाई का रहे हैं लाइक मैंने बंद कर दी है तो यहां पर आ चुके थे और जल्दी आ रहे थे ना तो बच्चों ने डिबान किया था कि कुछ लेते हैं यह पापा तो बच्चों के पसंद का वो फिर कुछ ले करके आये थे तो यहां पर आज का व्लोग मैं एंड करती हूं फ्रेंड्स वीडियो पसंद आये तो प्लीज प्लीज धिर सारा लाइक कीजिएगा और साथ मैंने चैनल ने पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो के